Hello everyone, good morning, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज हम डिस्कस करने वाले हैं 30 दिसंबर के Current Affairs. जो भी पूरे दिन की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो मैंने यहाँ पर आपके लिए कवर की है। वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन ऑफ द डे है जिसका आंसर आप हमें कमेंट में देंगे। अब कुछ बच्चों के कमेंट्स आए थे कि इंपॉर्टेंट डे भी डिस्कस करो, तो बिल्कुल देखिएगा 30 दिसंबर को ऐसा कोई खास इंपॉर्टेंट डे होता नहीं है जिसको डिस्कस किया जाए या जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। मैं केवल उन्हीं दिनों को डिस्कस करती हूँ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं या पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि सारे दिन इतना सारा कंटेंट हमारे दिमाग में नहीं सेट हो सकता। इतनी सारी चीज़ों को ना मैं याद रख सकती हूँ ना आप याद रख सकते हैं, इसलिए हमें उतनी ही चीज़ें पढ़नी है जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो 30 दिसंबर को कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट डे नहीं है जिसको हमें डिस्कस करना चाहिए। ठीक है, हम आज यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं 30 दिसंबर के Current Affairs. पहले हम इंपॉर्टेंट जो पर्सन न्यूज़ में है वो देखेंगे, स्टेट की न्यूज़, नेशनल न्यूज़, डिफेंस से रिलेटेड कोई न्यूज़ है, इंटरनेशनल न्यूज़, उन सभी को कवर करने के बाद इन सभी न्यूज़ का एक क्विक रिवीजन है, है ना। क्विक रिवीजन का जो पोर्शन है वो लास्ट में शिफ्ट कर दिया है, तो जो बच्चे भी नोट्स बनाना चाहते हैं उन, अ, जो स्लाइड्स हैं उनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इनफैक्ट आपको इसकी पीपीटी या इसका जो PDF होता है वो हमारे टेलीग्राम में फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होता है, इसके ज़रिए भी आप नोट प्रिपेयर कर सकते हैं। और अगर सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करेंगे, और पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। इसके अलावा कुछ बच्चों के यहाँ पे डाउट आए हुए थे कमेंट में कि वो SSC की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो SSC की प्रिपरेशन करने के लिए हमने आप लोगों के लिए जीए की बात करते हैं, केवल जीए की बात हो रही है, रीजनिंग, एप्टीट्यूड, इंग्लिश वगैरह की बात नहीं हो रही। तो जीए कोर्स मैंने आप लोगों के लिए तैयार किया है जो कि parcham के एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, जहां पर हमने आप लोगों के लिए टेस्ट सीरीज भी तैयार की है। जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं वो पीवाईक्यूज भी तीन साल के लिए वहाँ, तीन साल के वहाँ पर अवेलेबल हैं। आप इंडिविजुअल कोर्स, इंडिविजुअल मतलब कोई हिस्ट्री अकेला पढ़ना चाहता है या कोई ज्योग्राफी अकेला पढ़ना चाहता है तो इंडिविजुअल कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा कंप्लीट कोर्स को भी आप हमारे एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। ठीक है, एप्लीकेशन प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर लेंगे। जब को, आप कोर्स को परचेज कर रहे होंगे तो आप पूजा 10 कोड का यूज़ कीजिएगा, तो जिससे आपको एडिशनल 10% का उसमें ऑफ मिल जाएगा। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं आज के हम Current Affairs. सबसे पहले बात करते हैं सीबीसी। सीबीसी मतलब क्या होता है? सेंट्रल विजिलेंस कमीशन होता है, जिसको हम केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के नाम से जानते हैं। ये सीबीसी क्या करता है? तो जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन सब पे, अ, निगरानी रखने का काम करता है कि कोई करप्शन नहीं हो रहा है, क्योंकि सतर्कता ब-, बरतना है इसको, विजिलेंस करने का काम इसका होता है।
सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर जो होता है, मतलब अगर सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की बात करें तो उसमें तीन मेंबर होते हैं। एक चीफ सीबीसी होता है और दो उसकी सपोर्ट करने के लिए, हेल्प करने के लिए विजिलेंस कमिश्नर्स होते हैं। बात क्लियर हो गई? तो एक आपका चीफ जो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर होते हैं और दो जो है इनकी मदद करने के लिए विजिलेंस कमिश्नर होते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर जो विजिलेंस कमिश्नर थे वो कौन थे? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव विजिलेंस कमिश्नर थे। इनको प्रमोट कर दिया गया है और इन्हें एक्टिंग सीबीसी बना दिया गया है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा विजिलेंस कमिश्नर प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को acting central vigilance commissioner CVC बना दिया गया है। ठीक है, क्यों बनाया है? क्योंकि जो हमारे सीबीसी थे सुरेश एन पटेल, इनका टेन्योर कंप्लीट हो गया है, इनका रिटायरमेंट हो गया है, ये पोजीशन खाली थी, इसलिए विजिलेंस कमिश्नर प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को acting central vigilance commissioner government of India के द्वारा अपॉइंट किया गया है। अच्छा, इनका जो टेन्योर होता है वो चार साल का होता है, फोर ईयर का होता है या सिक्सटी फाइव ईयर्स, जो भी पहले हो जाए। अगर कोई व्यक्ति पैंसठ साल का पहले हो रहा है या फिर चार साल का, वो अपना पूरा टेन्योर कंप्लीट कर सकता है। ठीक, इतनी चीज़ें। अगर हम सीवीसी के बारे में थोड़ी और बात करते हैं तो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर को सेटअप किया गया था by the recommendation of a committee, और उस कमेटी का नाम क्या था? के संथानम कमेटी। और के संथानम कमेटी ने एडवाइस दिया था कि सेंट्रल लेवल पर एक सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर होना चाहिए, और इन्होंने ये रिकमेंडेशन 1964 में दिया था। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, मतलब हमारे जो राष्ट्रपति हैं, उन्होंने एक एक्ट पास किया था 1998 में और इसको स्टैचुरी बॉडी बना दिया था। सीबीसी को क्या बना दिया था? एक स्टैचुरी बॉडी बनाने के लिए एक ऑर्डिनेंस इशू किया था प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने 1998 में, और फाइनली फिर CVC central vigilance commissioner act form में आया और 2003 में इसका एक्ट के जरिए फॉर्मेशन होता है। तो सीबीसी जो है वो आपकी स्टैचुरी बॉडी होती है। तो central vigilance commission was set up by the government in Feb 1964 on the recommendation of the committee on the prevention of corruption headed by the Shri K Santhanam to advise and guide central government agency in the field of vigilance. इसके लिए स्टैचुरी बॉडी के लिए ऑर्डिनेंस पास किया गया था प्रेसिडेंट के द्वारा 1998 में, and the letter the later the ordinance was replaced by the central vigilance commission act 2003। इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। तो एक्टिंग सीबीसी कौन बन गए हैं? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव बन गए हैं। इन्होंने किसे रिप्लेस किया है? तो सुरेश एन पटेल को इन्हें उन्होंने रिप्लेस किया है। अगले पर्सन जो न्यूज में है उनका नाम है ब्रजेश दमानी। ब्रजेश दमानी वेस्ट बंगाल कोलकाता से बिलोंग करते हैं बेसिकली, और ये बिलियार्ड खेलते हैं। ठीक है, बिलियार्ड्स खेलते हैं ये, इनके ऊपर चर्चा करनी है हमें। Asian Games silver medalist Brijesh Damani won his first national billiards championship. इन्होंने अपने पूरे लाइफ का पहला नेशनल बिलियार्ड्स चैंपियनशिप का टाइटल अपने नाम कर लिया है।
ब्रजेश दमानी जो है उनके पास छह इंटरनेशनल मेडल हैं, जिसमें 2010 का जो चाइना का एशियन गेम्स हुआ था उसमें भी इन्होंने सिल्वर मेडल हासिल किया था। 2018 के नेशनल स्नूकर चैंपियनशिप भी इन्होंने जीती थी और अब फाइनली पहली बार नेशनल बिलियर्ड चैंपियनशिप को जीत लिया है। किसने? ब्रजेश दमानी ने। तो डायरेक्टली क्वेश्चन फ्रेम होगा कि ब्रजेश दमानी जो रिसेंटली न्यूज में थे वो किस गेम से हैं, तो बिलियर्ड्स भी खेलते हैं और स्नूकर भी खेलते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्लेयर के बारे में हम बात करते हैं, South African cricketer Farhaan Behardien announce retirement. दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी हैं, क्रिकेटर हैं, जिनका नाम है फरहान फरहान बेहरदीन। इन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है, संन्यास की घोषणा कर दी है। तो साउथ अफ्रीका की टीम के लिए खेला करते थे और इन्होंने साउथ अफ्रीका को की टीम को चार वर्ल्ड कप में रिप्रेजेंट भी किया है, 2012, 2014, 2016 और जो ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ था 2015। तो इन चारों वर्ल्ड कप में साउथ अफ्रीका की टीम को रिप्रेजेंट करने का काम फरहान ने किया था और अब इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से जो है अनाउंसमेंट ले लिया, मतलब अनाउंसमेंट कर दिया रिटायरमेंट के लिए, संन्यास की घोषणा इन्होंने क्रिकेट से कर दी है। अब यहाँ पर देखिए एक छोटी सी लिस्ट मैं आपको देती हूँ, उसका फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे। रिसेंट में रिटायरमेंट अनाउंस करने वाले क्रिकेटर हैं जिन्होंने रिसेंटली अनाउंसमेंट किया है, संन्यास लेने की घोषणा की है। बेन स्टोक्स हो गए इंग्लैंड से, दिनेश रामदीन वेस्ट इंडीज से, तमीम इकबाल बांग्लादेश से, है ना। तो इन सारे खिलाड़ियों के नाम भी आपको याद रखने हैं, जैसे कि रॉस टेलर बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और न्यूजीलैंड के लिए खेला करते थे, ठीक। <clears throat> चलिए अब बात करते हैं रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज 2021-2022 के बारे में। रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22, दो लोगों को ये पुरस्कार दिया गया है, सुदीप सेन और शोभना कुमार। सुदीप सेन और शोभना कुमार को रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज और यहाँ पर दिया गया है 2021-22 के लिए। साथ ही साथ रविंद्रनाथ टैगोर जो आपका अचीवमेंट अवार्ड होता है वो भी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। दोनों बातों को हम यहाँ पे करना है। सबसे पहले जो रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइजेस की शुरुआत 2018 में हुई थी। कब हुई थी? 2018 में इस प्राइज़ की शुरुआत हुई थी। इसके अंतर्गत टेन थाउजेंड डॉलर दिए जाते हैं और रविंद्रनाथ टैगोर जी का एक स्टैच्यू दिया जाता है इंडियन इंटरनेशनल सेंटर में। और 2021-22 के लिए सुदीप सेन और शोभना कुमार को रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज मिला है। अब साहित्य पुरस्कार है तो ऑब्वियसली इन्होंने कोई ना कोई रचना तो की होगी, तो इनकी रचनाएं हमें याद होनी चाहिए कि सुदीप सेन की क्या रचना है और शोभना कुमार की क्या रचना है जिसके लिए इन्हें रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज 2021-22 दिया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सुदीप सेन के बारे में। सुदीप सेन ने एक पोइट्री का कलेक्शन लिखा है जिसका नाम क्या है यहाँ पे, एंथ्रोपोसिन क्लाइमेट चेंज कॉन्टेजियन कंसोलेशन। ये कलेक्शन ऑफ पोइट्री है जो कि सुदीप सेन ने लिखी है। इसके लिए इन्हें रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज दिया है। अगर हम शोभना कुमार के बारे में बात करते हैं तो शोभना कुमार की जो कलेक्शन है पोयम का जिसका नाम है a sky full of bucket list, a sky full of बकेट लिस्ट, इसकी रचना शोभना कुमार ने की है, जिसके लिए इन्हें रविन्द्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज 2021-22 दिया गया है। इसके अलावा Rabindranath Tagore award for social achievement Sanjay K Roy को दिया गया है, संजय के रॉय को दिया गया है, जो कि प्रोड्यूसर हैं जयपुर लिटरेसी लिटरेचर फेस्टिवल के। ठीक है, तो संजय के राय जो है, रॉय हैं, उन्हें Tagore award for social achievement दिया गया है। इस अवार्ड की शुरुआत 2018 में की गई थी। ठीक, अगले पर्सन है सी रंगराजन। सी रंगराजन का नाम आपने पहले भी सुना होगा क्योंकि ये आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, नाइनटीन्थ नंबर के, 19वें नंबर के आरबीआई के गवर्नर जो हैं वो सी रंगराजन थे। अभी 25वें नंबर के गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। तो सी रंगराजन ने एक पुस्तक लिखी है जिसको पेंगुइन ग्रुप के द्वारा पब्लिश किया गया है। ठीक है, इनकी बुक के ऊपर हमें चर्चा करनी है। बुक का नाम क्या है? Forks in the road my days at RBI and beyond. तो forks in the road my days in RBI and beyond नामक पुस्तक किसने लिखी है? सी रंगराजन के द्वारा लिखी गई है। इन्होंने इसमें बताया है कि जब ये एमपी थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, और एक इकोनॉमिस्ट की तरह भी इन्होंने काम किया है और आरबीआई के गवर्नर भी रहे नाइनटीन नंबर के। तो इनकी जो भी मेमोरीज रही हैं उन सारी यादों को इन्होंने अपनी इस पुस्तक में लिखा है। इन्होंने पूरा डिस्कशन किया है किस तरीके से इंडिया की इकोनॉमी ट्रांजिशन में आई है पोस्ट इंडिपेंडेंट एरा से लेके प्रेजेंट डे तक। इनकी जो पूरी पुस्तक है वो तीन अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइडेड है। ठीक है, जैसे कि अकबरनामा हम पढ़ते हैं अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइडेड है, वैसे ही इनकी पुस्तक को भी तीन अलग-अलग पार्ट्स में इन्होंने डिवाइड किया है। पहला पार्ट जो कहता है वो आरबीआई और प्लानिंग कमीशन के बारे में बताता है, आरबीआई और प्लानिंग कमीशन के बारे में जानकारी देता है। दूसरा पार्ट है गवर्नर ऑफ आरबीआई, जब ये गवर्नर थे आरबीआई के तब इन्होंने क्या काम किया, क्या इनकी मेमोरीज हैं वो इन्होंने बताई हैं। और थर्ड पार्ट है बियॉन्ड आरबीआई, आरबीआई की बात की कहानी। तो ये इनकी पुस्तक है। सी रंगराजन आपको याद रखना है, 19वें नंबर के आरबीआई के गवर्नर रहे हैं। चलिए अगले पर्सन हम देख लेते हैं, Sanskrit and Telugu scholar. Sanskrit scholar भी है और ये तेलुगु स्कॉलर भी थे। तो Sanskrit and Telugu scholar Shri Bhashyam Vijay Sarathi passed away. तो श्री भाष्यम विजय सारथी जो कि एक संस्कृत स्कॉलर और तेलुगु स्कॉलर रहे हैं, साथ ही साथ पद्म अवार्डी भी रहे हैं, इनका निधन तेलंगाना में 86 एज में हो गया है। ठीक है, 2020 में, 2020 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया था इनके वर्क के कारण। He was also the founder of Shri Yag Varaha Swami Kshetram temple complex. इन्होंने स-, 100 से ज़्यादा संस्कृत और तेलुगु में पुस्तकों को लिखा है। He wa-, he has written 100 books in the Sanskrit and Telugu. ठीक है, तो तेलुगु स्कॉलर भी रहे हैं, संस्कृत स्कॉलर भी रहे हैं। 2020 में पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। श्री भाष्यम विजय सारथी, इनका निधन तेलंगाना में हो गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन थे जिनके बारे में हमें डिस्कस करना था। आइए अब रिमेनिंग न्यूज़ को हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं।
पहला है world class kayaking canoeing academy to be set up in Uttarakhand. तो उत्तराखंड में विश्व स्तरीय काइकिंग और कैनोइंग अकादमी की स्थापना की जा रही है। उत्तराखंड में कहाँ पर? टिहरी में। कहाँ पर? टिहरी में। ठीक है, तो union minister of power R K Singh जो हैं उन्होंने national championship Tehri water sport cup की शुरुआत की है। कहाँ पर? टिहरी लेक उत्तराखंड में। और इसी इवेंट में अनाउंसमेंट किया गया कि world class kayaking and canoeing academy setup की जाएगी टिहरी उत्तराखंड में। ठीक है, this is the first time है कि टिहरी लेक में कोई नेशनल लेवल स्पोर्ट कंपटीशन को कंडक्ट कराया जा रहा है। अगर हम उत्तराखंड के सीएम के बारे में बात करते हैं तो पुष्कर सिंह धामी हैं। उन्होंने कहा है कि बहुत जल्दी जो नई स्पोर्ट पॉलिसी है वो राज्य में इम्प्लीमेंट की जाएगी और टिहरी को एक जो नेशनल चैंपियनशिप के लिए ग्राउंड के रूप में तैयार किया जाएगा, मतलब आने वाले जो वाटर स्पोर्ट्स है वो इस लेक में किए जा सकें। आपको पता है टिहरी डैम के बारे में। अब कोई भी डैम आप कंस्ट्रक्ट करते हो तो बहुत सारा एरिया आपको खाली कराना होता है, बहुत सारे लोगों को डिस्प्लेस कराना होता है जहाँ पे पानी इकट्ठा होता है और वही आपकी क्या बन जाती है, यहाँ पे लेक बन जाती है। इसे ओल्ड टिहरी कहा जाता था जहाँ पर लोग रहते थे, लेकिन टिहरी डैम बनाने के कारण यहाँ पर पानी भर गया और यहाँ के लोगों को डिस्प्लेस कर दिया गया और अब ज-, ये लोग जहाँ रहते हैं उसे हम नी-, न्यू टिहरी कहते हैं। ठीक है, टिहरी जो है स्मॉल टाउन है जो कि भागीरथी और भील गंगा रिवर उत्तराखंड के क-, जो मर्जर होता है जहाँ पर, वहाँ पर सिचुएटेड है। ठीक, <clears throat> नेक्स्ट है which state government has inaugurated the e Sushruta hospital management information system, जिसको हम कह रहे हैं H M I S, hospital management information system in the state medical college. तो किस राज्य सरकार के द्वारा रिसेंटली घोषणा की गई है कि hospital management information system e Sushruta को मेडिकल हॉस्पिटल में स्टार्ट किया जाएगा स्टेट के? तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर तो सभी को पता है योगी आदित्यनाथ हैं, लेकिन डिप्टी चीफ मिनिस्टर कौन है उत्तर, उत्तर प्रदेश के? ब्रजेश पाठक। और ministry of of state for medical education कौन है? मयंक केश्वर सरन। इन दोनों ने मिलकर इनॉग्रेट किया है e Sushruta hospital management information system. Basically अभी 22 मेडिकल कॉलेज में, स्टेट के जो 22 मेडिकल कॉलेज हैं उसमें इस H M I S system की शुरुआत की जाएगी। इसके अंतर्गत क्या है, एक सॉफ्टवेयर तैयार किया जाएगा। एक सॉफ्टवेयर है बेसिकली जहाँ पे पेशेंट की सारी जानकारी होगी, उनकी मेडिकल रिकॉर्ड होंगे, रजिस्ट्रेशन, एडमिशन, डिस्चार्ज है ना, फूड, मेडिसिन और सारी डिटेल, डॉक्टर की डिटेल और ऑनलाइन ये सारी डेटा यहाँ पर अवेलेबल होगा। और ये आप देख सकते हैं वो 22 हॉस्पिटल्स जहाँ पर अभी इस सिस्टम को, अ, एप्लीकेबल किया जा रहा है। उसके बाद फर्दर और 75 जिलों में और अलग-अलग जो हॉस्पिटल है, मेडिकल कॉलेज है, वहाँ पर भी इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा।
नेक्स्ट है union minister Ashwini Vaishnaw launches stay safe online campaign. तो हमारे जो केंद्रीय मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव, उन्होंने स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन की शुरुआत की है। आप यहाँ पे देख रहे हैं ये जी ट्वेंटी डिजिटल इनोवेशन आपका समिट चल रहा है और यहीं पर स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन की शुरुआत अश्विनी वैष्णव ने की है। इसके अलावा G twenty D I A की शुरुआत भी की है। G twenty D I A मतलब G twenty digital innovation alliance की शुरुआत भी अश्विनी वैष्णव ने की है। और इसकी नोडल एजेंसी कौन है? मैत्री है। इसकी नोडल एजेंसी कौन है? मैत्री है। इस बात को याद रखना है। अब स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन का क्या मतलब है? आजकल सारे, चाहे बच्चे हों बड़े हों, सभी लोग ऑनलाइन डेटा यूज़ करते हैं, है ना, इंटरनेट का यूज़ करते हैं, तो डिजिटल पेमेंट करते हैं, social media प्लेटफॉर्म का यूज़ करते हैं। तो कई सारे जो है आपने देखा होगा साइबर क्राइम भी होते हैं, तो उसके बारे में लोगों को बताने के लिए स्टे सेफ कैंपेन या ऑनलाइन कैंपेन की शुरुआत की गई to raise awareness about the online world, to raise awareness about the online world. अब जी ट्वेंटी डी आई ए क्या है? G twenty digital innovation alliance, इसका ये मतलब है कि जो नए नए स्टार्टअप है, अगर कोई नया स्टार्टअप है और वो कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करता है, तो अब स्टार्टअप है तो उसको ग्रोथ करने के लिए एक मार्केट की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे बताया गया है कि आप आइडेंटिफाई कीजिए और ये जो नई टेक्नोलॉजी है जो स्टार्टअप डेवलप कर रहा है उनको एडॉप्ट भी कीजिए। तो इसके लिए G twenty D I A और स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन की शुरुआत अश्विनी वैष्णव ने की है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं Tamil Nadu government setup Nilgiri tahr conservation project. अभी जो नीलगिरी तहार है, बेसिकली अगर हम बात करें तो वेस्टर्न घाट, ये आपका तमिलनाडु के रीजन में, यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट का रीजन है वहाँ पर आपको नीलगिरी तहार देखने को मिलेगा। नीलगिरी तहार जो है वो तमिलनाडु का स्टेट एनिमल भी है। नीलगिरी तहार जो है वो तमिलनाडु का स्टेट एनिमल भी है। वेस्टर्न घाट के रीजन में आपको बेसिकली देखने को मिलेगा और लोकल के जो लोग हैं ना, इसे बराई आदू के नाम से जानते हैं। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने नीलगिरी तहार जो है स्टेट एनिमल, उसके कंजर्वेशन करने के लिए एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है और जिसके लिए 25.14 करोड़ रुपीस भी दिए हैं। ठीक है, इसके अंतर्गत जो नीलगिरी तहार है उनको क्या किया जाएगा, उनकी टेलीमेट्री रेडियो स्टडी की जाएगी, कितनी पॉपुलेशन है। इसके अलावा इनका जो हिस्टोरिकल हैबिटेट एरिया था वहाँ पर इनको री इंट्रोड्यूस किया जाएगा, रीलोकेटेड करने का काम किया जाएगा। तो नीलगिरी तहार के बारे में आपको पता होना चाहिए कि तमिलनाडु का ये स्टेट एनिमल है। नेक्स्ट बात करते हैं निजात। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पहले तो बनेगा कि निजात कैंपेन किस राज्य का है। तो निजात कैंपेन जो है वो छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा चलाया गया कैंपेन था। छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा राजनांदगांव पुलिस, छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा निजात कैंपेन को चलाया गया था। निजात कैंपेन का काम क्या था? निजात कैंपेन का काम अवेयरनेस ड्राइव थी। जो भी ड्रग्स या नारकोटिक्स या अल्कोहल को कंज्यूम करते हैं उन लोगों के लिए अवेयरनेस ड्राइव थी और जो लोग बहुत ज़्यादा एडिक्टेड हैं उनको रिहैब में भेजने की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती थी इस निजात कैंपेन के अंतर्गत, जो कि छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा शुरू की गई थी, no to drugs yes to life. तो ये चर्चा में क्यों है, आइए इस पे हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर Chhattisgarh police Nijaat campaign receive IACP 2022 award. तो छत्तीसगढ़ पुलिस के निजात अभियान को IACP 2022 पुरस्कार दिया गया है। अब ये आई सी, IACP क्या होता है? IACP का मतलब है international association of chief of police, ठीक है। इन्हें जो है ये अवार्ड दिया गया है। इस अवार्ड की शुरुआत 1893 में की गई थी, ठीक है। और इस कैंपेन को लीड कौन कर रहे थे? इस कैंपेन को लीड कर रहे थे IPS ऑफिसर संतोष कुमार सिंह, और इन्होंने लीडरशिप संभाली इन क्राइम प्रिवेंशन और जो इलीगल ड्रग डीलिंग होती है, इसके अलावा लोगों को ड्रग्स के बारे में अवेयरनेस दिलाना, नारकोटिक प्रोडक्ट्स के बारे में कि इनका यूज़ नहीं करना है, रिहैब सेंटर में एडिक्टेड लोगों को भेजना, इसके लिए निजात कैंपेन चलाया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर देखिए ministry of road transport highway government of India के द्वारा रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है और उस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत में 2021 में जो रोड एक्सीडेंट हुए हैं वो 8.1% तक डिक्रीज हुए हैं अगर हम 2019 से कंपेयर करें तो, ठीक है। तो road accident decrease by the 8.1% in 2021। इस रिपोर्ट को रिलीज किया है road transport and highway ministry के द्वारा। इन्होंने कहा है 2019 के कंपैरिजन में 2021 में 8.1% रोड एक्सीडेंट डिक्रीज हुए हैं। इस रिपोर्ट का टाइटल क्या था? रिपोर्ट का टाइटल था रोड एक्सीडेंट इन इंडिया 2021। साथ ही साथ इस रिपोर्ट में ये बताया गया है the injury due to the road accident have also decrease. Injury जो होती है रोड एक्सीडेंट से वो भी डिक्रीज हुई है 4.8%, लेकिन जो डेथ रेट होता है वो इंक्रीज हुआ है 1.9% से इंक्रीज हुआ है। ये डेटा यहाँ पे पब्लिश किया गया है किसके द्वारा? Ministry of road transport and highway के द्वारा। चलिए नेक्स्ट है Bangladesh PM Sheikh Hasina inaugurated first metro rail in Dhaka. तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री कौन है? शेख हसीना है। इन्होंने ढाका में पहली मेट्रो रेल का उद्घाटन किया है। तो आप लोग सोच रहे होंगे मेट्रो चलने लगी है बांग्लादेश में, बांग्लादेश की इकोनॉमी तो इतनी अच्छी नहीं है। तो जापान ने इसको फाइनेंशियल असेसमेंट प्रोवाइड किया था, जापान ने इसे टेक्निकल सपोर्ट भी प्रोवाइड किया था। इसलिए जब ये इनॉग्रेशन सेरेमनी हो रही थी तो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना के साथ साथ इस अटेंड को जापानीज एम्बेसडर किमिनोरी इबामा ने भी अटेंड किया था। बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना ने बांग्लादेश की पहली मेट्रो रेल को जो है वो फ्लैग ऑफ किया है, शुरुआत की है। और पहली जो इसकी यात्रा है वो कहाँ से कहाँ हुई है? दियाबरी एंड अगरगांव स्टेशन, ठीक है। अब यहाँ पे जो आम, अ, बांग्लादेश का इस, अ, जो एम्बिशियस प्रोजेक्ट है कि मास रैपिड ट्रांजिशन करना है और बहुत जल्दी, अ, सभी बड़े स्टेशंस को, बड़ी लोकेशंस को मेट्रो से कनेक्ट करना है, तो ये 2030 तक कंप्लीट होगा, जिसके अंतर्गत one nine, अ, वन ट्वेंटी नाइन किलोमीटर का ट्रैक यहाँ पे बनाया जाएगा, जिसमें से 61 किलोमीटर जो है वो अंडरग्राउंड रहेगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम भूटान का एक प्रोजेक्ट जिसको सपोर्ट कर रहा था भारत, मतलब भारत ने टेक्नोलॉजिकल या फिर फाइनेंशियल असेसमेंट प्रोवाइड किया था और फाइनली अब वो तैयार हो गया और भारत ने उसे हैंड ओवर कर दिया है भूटान को, ठीक है। तो भारत ने मगदेशु हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भूटान को हैंड ओवर कर दिया है। तो अब हमें जानना है कि इसकी कैपेसिटी कितनी है, तो मैं बता दूँ 720 मेगावाट की कैपेसिटी का ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। चलिए इसके बारे में चर्चा करेंगे। India assisted Magdeshu hydro electric project handed over to Bhutan Druk Green Power Corp. तो भारत द्वारा सहायता प्राप्त मगदेशु जल विद्युत परियोजना भूटान की ड्रुक ग्रीन पावर कॉर्प को सौंप दी गई है। बेसिकली ये जो परियोजना है हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, इसकी शुरुआत 2009 में, सॉरी, 2019 में की गई थी और 2019 में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ही इसे इनॉग्रेट किया था, फाउंडेशन स्टोन रखा था। ये जो पूरा हाइड्रो प्रोजेक्ट है ये 720 मेगावाट का प्रोजेक्ट है। हाइड्रो प्रोजेक्ट मतलब आपने डैम कंस्ट्रक्ट किया, पानी को इकट्ठा किया, पानी को आपने टरबाइन पे गिराया, टरबाइन जब घूमती है तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, इसको ही आप हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहते हैं। और जब ये प्रोजेक्ट तैयार हो गया और भूटान को यहाँ पर दे दिया गया, तो इसके बाद भू-, भूटान की जो इलेक्ट्रिकल पावर जनरेशन कैपेसिटी है वो 44% तक इंक्रीज हो गई और अब भूटान की जो total electrical power generation capacity है वो 2326 मेगावाट की हो गई है। अभी जो मगदेशु हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है इसको मगदेशु रिवर में सेटअप किया गया है, जो कि, अ, Trongsa district of central Bhutan में सिचुएटेड है, ठीक है। अब जब से इसको कमीशन किया गया है, the project है, अ, the project has generated over 9000 million unit of energy. जब से इसको कमीशन किया गया है 9000 मिलियन यूनिट ऑफ एनर्जी को इसने जनरेट किया है, ठीक है। साथ ही साथ ये जो प्रोजेक्ट है ना ये रिड्यूस करता है कार्बन एमिशन, तो इसने रिड्यूस किया है 2.4 मिलियन टन कार्बन एमिशन को, ये हर साल रिड्यूस कर सकता है, हर साल इसको ये रिड्यूस कर सकता है। इसलिए इस प्रोजेक्ट को 2020 में बुडनेल मेडल दिया गया था। बुडनेल मेडल जो है वो institute of, of civil engineers London के द्वारा दिया जाता है, तो इस प्रोजेक्ट को ये मेडल भी दिया जा चुका है। अगला अवार्ड हम देखते हैं एडीबी मतलब Asian Development Bank rank WAPCOS W A P C O S amongst top consultancy, uh, sorry, consulting services firm. तो एडीबी ने वॉपकोस को शीर्ष परामर्श सेवा फर्मों में शामिल किया है। सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा ये कि W A P C O C है क्या, तो जिसको आप शॉर्ट में वॉपकोस कह रहे हैं। ये बेसिकली जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर काम करती है।
ठीक है, इसे एशियन डेवलपमेंट BANK के द्वारा जो टॉप कंसल्टेंटिंग सर्विसेज फर्म होती है वाटर एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में, उसमें इसे शामिल किया गया है। और एक केवल एकमात्र ऐसी फर्म है इंडियन पब्लिक सेक्टर की जिसे इस कैटेगरी में फीचर करने का काम किया गया है। अब इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? जब इसरो का फॉर्मेशन हुआ था। इसरो का फॉर्मेशन कब हुआ था? तो आप कहेंगे कि 1969 में हुआ था और 1969 में ही बेपकॉस का फॉर्मेशन किया गया था। ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्स के अंडर काम करती है। इसका काम क्या होता है? Expertise in the field of water resources by sharing and exporting technology to friendly development, uh, developing nation. तो बेसिकली जो वाटर रिसोर्सेज हैं आपको उन्हें किस तरीके से यूटिलाइज करना है, शेयरिंग करना है, किस तरीके से उनका दोहन करना है, इसके सेक्टर में ये काम करती है विथ एफिशिएंट टेक्नोलॉजी। अब 1979 तक इसका नाम क्या था? Water and power development consultancy services limited. 1979 तक इसका ये नाम था। उसके बाद 1979 के बाद इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया? Water and power consultancy services limited. ठीक है, अब ये जो कंपनी है वो भारत के रिसोर्सेज, जो वाटर रिसोर्सेज है उनको तो मैनेज करती है, टेक्नोलॉजी का यूज़ करती है। इसके अलावा 51 कंट्रीज और भी ऐसी है एशिया, अफ्रीका और पैसिफिक आइलैंड की, साउथ अमेरिका की, जहाँ पे ये कंपनी काम कर रही है। ठीक है, इसका हेड ऑफिस आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा और चेयरमैन कम मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? रजनीकांत अग्रवाल है। नेक्स्ट है IOCL, Indian Oil Corporation Limited, to help in the TB elimination effort of Uttar Pradesh and Chhattisgarh. तो IOCL ने MOU साइन किया है छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के साथ कि IOCL इन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करेगा, डिफरेंट इक्विपमेंट प्रोवाइड करेगा, जिससे टीबी को एलिमिनेट किया जा सके उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि IOCL ने उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ को ही क्यों चुना, बिहार उत्तराखंड को चुन लेता या किसी अन्य राज्य को चुन लेता, तो उसका रीज़न भी अभी आपको मैं देती हूँ। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो कंपनी है IOCL, इन्होंने MOU साइन किया है किसके साथ? उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट के साथ, टू एलिमिनेट टीबी, क्योंकि गवर्नमेंट का लक्ष्य 2025 तक भारत को टीबी मुक्त घोषित करना है। ये जो MOU साइन हुआ है in the presence of union minister of health and family welfare कौन है? डॉक्टर मनसुख मंडाविया, और union minister of petroleum and natural gas कौन है? हरदीप सिंह पुरी। तो दोनों मतलब जो हमारे स्वास्थ्य मंत्रालय संभालते हैं और पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के मंत्रालय को संभालते हैं, कौन कौन है ये? मनसुख मंडाविया और हरदीप सिंह पुरी। इन दोनों के सामने इस MOU को साइन किया गया था नई दिल्ली में। ठीक है, क्योंकि WHO की जो रिपोर्ट कहती है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो रिपोर्ट कहती है कि 26% जो टीबी के केसेस हैं पूरे वर्ल्ड में 2020 का अगर डेटा उठाते हैं तो वो कहाँ पर हैं? भारत में 26% केसेस हैं। और लार्ज स्टेट की कैटेगरी में देखा जाए तो सबसे अधिक टीबी के जो केसेस हैं वो उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए IOCL जो है वो मदद किसकी कर रहा है? उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ की कर रहा है, क्योंकि इंडिया गवर्नमेंट का टारगेट है कि 2025 तक टीबी को एलिमिनेट करना है। इसलिए इंडियन ऑयल जो है वो 64 करोड़ रुपीज़ यहाँ पर देगा, जो ऑल जो 75 डिस्ट्रिक्ट्स है उत्तर प्रदेश की वहाँ पर।
है ना, अ, एक्टिव केस फाइंडिंग कैंपेन के लिए, जो भी एक्टिव केसेस हैं उनको फाइंड करने के लिए, फिर एक्सरे यूनिट बनाना है, मेडिकल वैन की फैसिलिटी है, इक्विपमेंट चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, तो उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में प्रोवाइड करेगा। 24 मार्च को हर साल वर्ल्ड टीबी डे या ट्यूबरक्लोसिस डे सेलिब्रेट किया जाता है और टीबी जो बीमारी है वो डायरेक्टली लंग्स को इफेक्ट करती है। ठीक, चलिए तो ये आज की हमारी न्यूज़ थी। अब एक क्विक रिवीजन लेते हैं और क्वेश्चन ऑफ द डे हम देखेंगे, जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे। पहली न्यूज़ हमने डिस्कस की थी कि प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को एक्टिंग सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर मतलब केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बना दिया गया है। सुरेश एन पटेल को रिप्लेस किया है इन्होंने। नेक्स्ट हमने देखा एशियन चैंपियन 2010 के जो एशियन गेम्स हुए थे उसमें सिल्वर मेडलिस्ट रहे ब्रिजेश दमानी, जो कि स्नूकर और बिलियर्ड्स खेलते हैं। इन्होंने पहला नेशनल बिलियर्ड चैंपियनशिप को जीत लिया है। साउथ अफ्रीका के क्रिकेटर फरहान, फरहान बेहरदीन ने संन्यास की घोषणा कर दी है और इन्होंने साउथ अफ्रीका को 4 वर्ल्ड कप में रिप्रेजेंट किया था। रविन्द्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज 2021-22 को अनाउंस कर दिया गया है और ये प्राइ-, प्राइज जो है वो सुदीप सेन और शोभना कुमार को दिए गए हैं। सुदीप सेन और शोभना कुमार। नेक्स्ट है world class kayaking and canoeing academy to be setup in Uttarakhand. तो उत्तराखंड में वर्ल्ड क्लास काइकिंग और कैनोइंग अ-, अकादमी की स्थापना की जाएगी। टिहरी लेक में चैंपियनशिप की भी शुरुआत की गई है। Sanskrit and Telugu scholar Shri Bhashyam Vijay Sarathi ji का निधन तेलंगाना में 86 की एज में हो गया। इनके ऊपर हमने चर्चा की थी। 2020 में इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। नेक्स्ट है यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा स्टे सेफ ऑनलाइन कैंपेन की शुरुआत की गई है। ठीक है, इसके अलावा जी ट्वेंटी डी आई ए की भी शुरुआत की गई है। Tamil Nadu government setup Nilgiri tahr conservation project. तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है जो स्टेट एनिमल है नीलगिरी तहार, इसके लिए कंजर्वेशन प्रोजेक्ट की शुरुआत की जाएगी और नीलगिरी तहार आपको वेस्टर्न घाट के रीजन में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ की पुलिस के द्वारा स्टार्ट किया गया निजात कैंपेन, इसे आई ए सी पी 2022 अवार्ड दिया गया है। अब बात करते हैं रोड एक्सीडेंट 2019 के कंपैरिजन में 2021 में 8.1% तक डिक्रीज हुए हैं। ये ministry of road and transport के द्वारा पब्लिश की गई डेटा से हमें पता चलता है। बांग्लादेश के पीएम शेख हसीना जी के द्वारा बांग्लादेश की पहली मेट्रो की शुरुआत की गई है, उसका उद्घाटन किया गया है ढाका में। ढाका बांग्लादेश की कैपिटल है और टका जो है वो बांग्लादेश की करेंसी है। नेक्स्ट है IOCL help to help in the TB elimination efforts of Uttar Pradesh and Chhattisgarh. तो उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में टीबी को एलिमिनेट करने के लिए आईओसीएल इनकी मदद करेगा, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का लक्ष्य है कि 2025 तक भारत को टीबी फ्री या टीबी मुक्त करना है। तो हमने सारी जो न्यूज़ डिस्कस की है उनको शॉर्ट में देख लिया है। ये हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि ये जो प्रोजेक्ट है जो कि इंडिया के असिस्टेंस से तैयार हुआ है भूटान में, जिसका नाम है मगथेतु हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, ये कितने मेगावाट का प्रोजेक्ट है? ये चार ऑप्शन है, जो भी सही आंसर होगा वो आप हमें कमेंट में दीजिएगा। साथ ही साथ बताइएगा इसे कब और किसने, कब और किसने इनॉग्रेट किया था, ठीक है, ये भी आप बताएंगे। बाकी सारी बातें हम नेक्स्ट सेशन में करते हैं। Thank you, take care.